ऐसे शख्स ने जो इतनी ग्रोथ की, उनके बारे में कोई जानता नहीं है और उनके जो वीडियो इतने पॉपुलर हो रहे हैं कि मैंने भी उनके कंटेंट को जो बार बार देखता हूँ। साथियों नमस्कार, आज हम ऐसे शख्स से रूबरू होने जा रहे हैं जो कि यूट्यूब पर बहुत हाईलाइट हो रहे हैं और जिस तरह से उनके चैनल ने ग्रोथ किया है वो काबिल तारीफ़ है। मैंने सोचा नहीं था कि इतना कम समय और इतनी अच्छी ग्रोथ, इतने अच्छे सब्सक्राइबर जो कि अभी ग्यारह हज़ार के भी ऊपर सब्सक्राइब हो चुके हैं और मैं उनसे बहुत मोटिवेट हूँ क्योंकि उनको देख कर के मेरे अंदर भी एक इच्छा जाहिर हुई कि ऐसे शख्स से मिलना ज़रूरी है जो इतना अच्छा काम कर रहे हैं और सेंसिटिव मुद्दों पर वीडियो और कंटेंट बना करके डाल रहे हैं यूट्यूब पर। तो ऐसे शख्स से मैंने सोचा कि आप सब भी मिलें, हम उनसे बातचीत करें, किस तरह से उन्होंने ग्रोथ किया। आज देखिए इतने उनके चैनल ने जो ग्रोथ किया, ऐसा किया जैसे कि कोई रातों रात ये बम्बूज जो ग्रोथ करता है, इतनी तेज़ी से ग्रोथ होना काबिल तारीफ़ है। लेकिन उन्होंने देखिए सही समय की नज़ाकत को देखते हुए ये सब अचीवमेंट किया और इतना अचीव करना हर किसी की बस की बात नहीं है, मुझे तो नहीं लगता है, क्योंकि वो उनके जो मुद्दे होते हैं ऐसे सेंसिटिव मुद्दे, जैसे कि आ, मैंने उनके संपर्क में आया तो पता चला कि ये जो ग्रोथ हुई अभी अभी हाल ही में, जैसे कि विधानसभा चुनाव थे, तो उन्होंने सही समय को देखते हुए उनका सिलेक्शन, क्यों ना सिलेक्शन हो जाता है एमटी के रूप में, तो ऐसे टैलेंट पर्सन का जब सिलेक्शन होता है एमटी के रूप में, तो मास्टर ट्रेनर जिसे कहते हैं, उन्होंने अच्छे वीडियो डाले, अच्छी सामग्री को प्रस्तुत किया, चुनाव किस तरह से संपन्न करवाने हैं, किस तरह से हमें पूरी तैयारी करनी है, चुनाव के समय क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, लिफाफे किस तरह से पैकिंग करनी चाहिए, कौन से सील करनी चाहिए, चपड़ी लगानी चाहिए, कई सारी समस्याएं आती है। कार्मिकों के ए, सामने ऐसी समस्याएं अक्सर आती है चुनाव में, क्योंकि मैं भी काफ़ी चुनाव करा चुका हूँ, आठ दस बार तो मैंने शायद दस बार मेरे चुनाव करा चुका हूँ। और जो समस्याएं फेस करते हैं कर्मचारी, उस समय दुविधा में आ जाता है कि यार ये कौन सा चपड़ी करना है, कौन सा क्या सील करना है। कई बार तो देखिए जो मॉक पोल होता है तो मॉक पोल के टाइम ही बहुत सारी समस्याएं आ जाती है। तो आ, कि आ, किस तरह से मॉक पोल करवाना है, मॉक पोल के समय मान लीजिए कोई गड़बड़ी आ गई किसी ईवीएम मशीन में, तो हड़बड़ाहट में कई बार वो गलती पे गलती करता जाता है। लेकिन जिस तरीके से सटीक ढंग से उन्होंने जो सामग्री प्रस्तुत की है कि उन्हें ट्रेनिंग की भी आवश्यकता नहीं हो, क्योंकि आजकल ट्रेनिंग में भी लोग बाग इतना ध्यान नहीं दे पाते हैं। कई बार सोचते हैं कि चलो ठीक है, क्योंकि बिजनेस इतनी है आजकल हर व्यक्ति के कि चलो ठीक है, और कर लेंगे या अपन वीडियो वगैरह देख लेंगे। लेकिन यदि वीडियो देखें तो इन सर के यदि अपन वीडियो देखें तो सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पर हमको उपलब्ध हो सकता है। क्योंकि मैंने, मैं क्या देखता हूँ कि अभी दो तीन दिन पहले जब मेरी यहाँ हाँ सोलह तारीख को अभी मेरी ट्रेनिंग थी तो मैं भीलवाड़ा जा रहा था, तो उसमें रास्ते में क्या देखता हूँ कि मैं बस में मेरे को जगह नहीं थी, तो मैं पीछे की साइड बैठा था, पीछे वाली सीट पर। तो मेरे से जस्ट आगे वाली सीट पर मैंने उनकी आवाज़ सुनाई दी, मुझे वीडियो चल रहा था, तो मैं उठ कर के देखा तो उसमें इन्हीं सर की आवाज़ सुनाई दी और जो अच्छी तरह से ढंग से समझा रहे थे कि किस तरह से हमें तैयारी करनी चाहिए, चुनाव के समय क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो मैंने उनसे पूछा सर से कि सर क्या आप इनको जानते हो जो आप इनके वीडियो देख रहे हो? कि नहीं, वैसे हम मिले तो नहीं, लेकिन ये सर जो वीडियो डालते हैं हम तो अक्सर इन्हीं के वीडियो देखते हैं। पिछली बार विधानसभा में चुनाव हुए थे उसमें इनके वीडियो देखे और अच्छी तरह से चुनाव संपन्न करवाए, और मेरे साथी लोग हैं हम उनको भी ये शेयर करते हैं। यदि किसी को कोई समस्या आ जाती है, कई बार कोई पूछता है फ़ोन पर कि यार ये कैसे करना है, इसको कैसे पैक करना है, कैसे सील करना है, तो आगे कई सारी चीज़ें हैं। तो मैं तो हम तो क्या करते हैं कि जो वो वीडियो होता है उसको उनको शेयर कर देते हैं, और किसी को चाहिए तो देखो अपन को एक दूसरे की सर्विस भी देनी चाहिए, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है चुनाव में। तो देखिए ऐसे शख्स ने जो इतनी ग्रोथ की, उनके बारे में कोई जानता नहीं है, और उनके जो वीडियो इतने पॉपुलर हो रहे हैं कि मैंने भी उनके कंटेंट को जो बार-बार देखता हूँ, सही समय पे जो वीडियो डालते हैं। आज भी अभी जैसे कि अभी वर्तमान में लोकसभा चुनाव का जो शंखनाद हो चुका है उसके लिए ट्रेनिंगें चल रही है, और वो अभी भी देखिए अपना कीमती समय निकाल करके, आजकल आप जानते हो हमारी बिजनेस इतनी है, व्यस्तताएँ इतनी है, पारिवारिक काम भी है, समाज के भी कई सारी जिम्मेदारियां हैं, शादी ब्याह भी हो रहे हैं आजकल। तो उन समय में से, इतने कीमती समय में से और अपने ऑफिस के टाइम में से भी जब इतना बिजी रहता है और घर आकर के फिर इतनी मेहनत करके एडिटिंग करके और हमारे लिए इतनी सामग्री प्रस्तुत कर रहे हैं, ये कोई कम बात नहीं है। ऐसे उनके जज्बे को सलाम है कि जो ऐसे मुद्दों पर, ऐसे सही समय पर ऐसे वीडियो डालें हम सभी कार्मिकों के लिए, और साथ ही साथ अन्य मुद्दों पर भी जनसेवा में कई जो समस्याएं आती है लोगों के सामने कई बार, तो उनके मुद्दों पर भी वो वीडियो डालते हैं। तो ऐसे शख्स से क्यों न अब देरी करते हुए अपन मिलते हैं। और ख़ास बात यह है कि इस शख्स ने जो अपना वीडियो चैनल का नाम रखा है वो भी अपने नाम से और काम से रखा है, जिनका नाम वीडियो चैनल का नाम है मास्टररामजीलालमीणा। तो आइए क्यों न मिलते हैं और रूबरू होते हैं। लीजिए साथियों, हमारे समक्ष हैं मास्टररामजीलालमीणा, जिनका कि मैं अभी जिक्र कर रहा था।
कि यूट्यूब पर छाए हुए हैं और इतने हाईलाइट हैं कि इतने अधिकतर जो सब्सक्राइबर इनके बढ़ रहे हैं आज दिनों दिन, रोज़ाना 200-250 सब्सक्राइबर इनके बढ़ रहे हैं और आज मिलियंस को जो इनके व्यूअर्स हैं मिलियंस में हैं और 12,000 के लगभग इनके सब्सक्राइब हो चुके हैं। तो इतनी तेज़ी से सर आपने जो ग्रोथ किया, ऐसे युवा कर्मठ व्यक्ति, जुझारू, जो हमेशा समर्पण भाव रखते हैं और ऐसे जो कंटेंट होते हैं, जिन कंटेंट्स को समय के अनुसार प्रस्तुत करते हैं कर्मचारियों के लिए, जनसेवा में, हम सब के लिए, लोक सेवकों के लिए, तो ऐसे शख्स से मिलना ज़रूरी है। सर आप इस जगह पहुँचे, इतनी तेज़ी से आपने ग्रोथ किया, तो हम भी चाहते हैं कि सब लोग परिचित हों, क्योंकि मेरा भी एक यूट्यूब चैनल है, मेरे को पता है कितना संघर्ष करना पड़ता है कि आज मेरे अब तक साढ़े सात सौ के लगभग सब्सक्राइब हुए हैं और मैं साल भर हो गया मेरे को काम करते हुए, और आप जैसे लोगों के वीडियो देख करके उनसे मैं बहुत मोटिवेट हुआ हूँ कि ऐसे शख्स से मिलना ज़रूरी है जो इतना, अ, कीमती समय निकाल करके और इस यूट्यूब चैनल पर, इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं और लोगों की सेवा में तत्पर रहते हैं, क्योंकि आप अपन जानते हैं कि जो कीमती समय है, ऑफिस का समय भी है, उससे भी आप समय निकालते हो, अपने पारिवारिक समय उसको भी निकालते हो। तो सर थोड़ा परिचय दीजिए अपना इसके बारे में।
सबसे पहले मेरी तरफ से आपको नमस्कार, सभी ऑडियंस को मेरा नमस्कार।
जी सर धन्यवाद।
सर का मैं आप सबको परिचय करवा देता हूँ। आप हैं Shri Lalit Narayan ji Verma sir, lecturer in chemistry है और आपसे मुझे मिलकर वास्तव में बहुत अच्छा लगा और आपने जो मेरी तारीफ़ करी है इतनी काबिल तारीफ़ मैं नहीं हूँ। मैंने कोई असाधारण काम नहीं किया है, साधारण सा काम किया है।
नहीं सर, ये तो आपकी महानता है।
आ, मुझे पिछले चुनाव में डिपार्टमेंट की तरफ से एमटी बनाया गया था विधानसभा चुनावों के अंदर, तो वहाँ मैंने सीखा और मुझे महसूस हुआ कि जो ट्रेनिंग्स होती है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है, क्योंकि एक ही दिन में बहुत ज़्यादा कंटेंट परोसा जाता है।
जी सर।
तो मुझे लगा कि इतना सारा कंटेंट एक दिन में सुबह से शाम तक बिठाकर जो कर्मचारियों को दिया जाता है, जो अधिकारियों को कंटेंट दिया जाता है, वो बहुत लंबा हो जाता है।
जी सर, हाँ, एक प्रकार से थोपना हो गया वो।
यानी हाँ, यूँ कह सकते हैं कि मतलब बिठाकर शाम तक ज़बरदस्ती उसके अंदर इंस्टॉल करना होता है।
ज़बरदस्त।
तो मुझे इस चीज़ की आवश्यकता महसूस हुई कि क्यों न हम इन इस पूरे कंटेंट को छोटे-छोटे टॉपिक्स के अंदर डिवाइड करके और अच्छे तरीके से समझाएँ, ताकि हमारा जो कर्मचारी साथी है जिनकी चुनाव में ड्यूटी लगती है वो आराम से अपने रिलैक्स के टाइम पे सुबह शाम दिन को रात को जब भी उनका रिलैक्स मूड रहे वो आराम से देखें।
जी सर। जी सर। हाँ, जब भी टाइम मिले।
तो मैंने इसी उद्देश्य के साथ में सर वीडियो बनाए और वो वीडियो लोगों ने इतने मतलब पसंद किए और इतने पॉजिटिव कमेंट उन पर किए कि वास्तव में मुझे ऊर्जा मिल गई। और आ
जी सर, ये तो मैं थोड़ा आपको रोकना चाहूँगा सर कि मैं आपके कमेंट जब देखता हूँ कि इतने अच्छे कमेंट आते हैं कि शायद ही मेरे को देखने को मिले, नहीं तो अक्सर क्या है कि कोई या तो पहली बात तो कमेंट ही नहीं करते, और कमेंट क्या कई बार गाली गलौच इस तरह के शब्द भी उसमें जो अपशब्द होते हैं वो भी कमेंट्स में आते हैं। कई लोगों को देखते हैं कि वीडियो सिर्फ मात्र फेमस होने के लिए डालते हैं, कोई सामग्री नहीं प्रस्तुत की जाती है। आजकल समय ऐसा आ गया, ऐसा क्रेज आ गया कि यूट्यूब पर छाना है और थोड़ी अभद्रता इस टाइप के भी, यानी कि कई तो जो प्रस्तुत करते हैं वो गलत है। नए युवा पीढ़ी है वो ऐसे ऐसे कंटेंट डालते हैं तो वो सही नहीं है, शर्मसार हो जाते हैं। लेकिन आपके जो कमेंट्स देखते हैं कि हर कोई लाइक कर रहा है, कितना अच्छे कमेंट डाल रहा है कि मेहनत रंग लेके आई आपकी जो, तो उसके बारे में मेरे भी पॉजिटिव विचार आए कि हम भी इस तरह की जनसेवा करें। लोगों के इसी तरह के कमेंट आ रहे हैं कि सर आप कितने मेहनती हो, कितने अच्छे हैं, यानी कितना समय वक्त निकाल करके हमारे लिए सामग्री प्रस्तुत कर रहे हैं। तो सर मेरे को बहुत अच्छा लगा सर आपके कमेंट्स।
एक्चुअली सर क्या है कि सबसे पहले मैं एक अध्यापक हूँ और मुझे मेरी मर्यादाओं में रहना आता है और एक अध्यापक की जो मर्यादाएं होती है, जो सीमा होती है, उसी के अंदर मैं काम करना पसंद करता हूँ।
जी।
तो सर जैसे आज आपने बताया कि आप सही कह रहे हो कि अधिकतर आप किसी वीडियो पर कमेंट पर नज़र डालोगे तो भद्दे कमेंट ही मिलेंगे, गालियाँ मिलेंगी या कुछ अपशब्द मिलेंगे।
ऐसे यूज़फुल वीडियो कम ही आते हैं प्लेटफॉर्म।
हाँ, लेकिन आ, सर मेरे जो वीडियो हैं एक इलिटरेट क्लास के लिए हैं, एक अच्छे लोगों के लिए हैं, जो मतलब एजुकेशन से बिलोंग करते हैं उन लोगों के लिए हैं, तो वो पसंद कर रहे हैं, उनके काम का कंटेंट है। और ये जो आजकल एंटरटेनमेंट वाला जो चल रहा है कि भाई एंटरटेनमेंट करो, हंसाओ, हंस और फुहड़ता करो, ये सब अपन को शोभा देता भी नहीं है और मैं इस चीज़ को प्रमोट भी नहीं करता हूँ और मैं खुद बिल्कुल करना पसंद नहीं करता हूँ। और दूसरी बात सर, आपने कहा कि मेहनत, तो सर मेहनत तो वास्तव में बहुत होती है, अपने परिवार के साथ से समय कट करके और एक वीडियो बनाने में सर दो तीन दिन लग जाते हैं। एडिटिंग, शूटिंग, कंटेंट तैयार करना, अपलोडिंग, थंबनेल, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप बता रहे हो कि आपका एक यूट्यूब चैनल है, तो सर आपको पता ही होगा कि कितनी मेहनत हो रही है। तो साथियों, सर का भी एक यूट्यूब चैनल है, सर ने मुझे थोड़ा सा जानकारी दी है, अभी डिटेल से और सर से बात करेंगे उस बारे में। तो सर आपका जो चैनल है वो किस नाम से है?
जी सर, मेरे चैनल का नाम है केम एग्री गुरु।
अच्छा।
तो सर का जो चैनल है साथियों वो केम एग्री गुरु नाम से हैं और सर भी बहुत मतलब मेहनती, टैलेंटेड और एक मतलब मिसाल कायम करने वाली पर्सनैलिटी है। तो ज़रूर इनका जो चैनल है वो बहुत काम का होगा और इनको भी जो आज का ये जो दौर है, जो तड़क भड़क वाले वीडियो, हंसने हंसाने वाले वीडियो, फोड़ता फैलाने वाले वीडियो, वल्गरिटी फैलाने वाले वीडियो, इनसे सर को भी नफरत है। तो मुझे बिल्कुल श्योर है कि सर के जो वीडियो होंगे वो एजुकेशनल पर्पज़ के होंगे, मोटिवेशनल पर्पज़ के होंगे और निश्चित रूप से काम के वीडियो होंगे। तो सर किस तरह का जो कंटेंट है आप अपने वीडियो में देते हो और कितने वीडियो अब तक आप डाल चुके हो और कितने समय से आप अपने यूट्यूब चैनल के साथ काम कर रहे हो, थोड़ा हल्की सी जानकारी मेरे ऑडियंस को आप दीजिए सर।
जी सर। जी जी सर, मेरे जो चैनल का जो नाम है पहले अलग था, लेकिन मैंने समय की नज़ाकत को देखते हुए और मेरे व्यवसाय को देखते हुए, जैसा कि अपना व्यवसाय एजुकेशन है, तो एजुकेशन के हिसाब से मैंने मेरे चैनल का नाम अब केम एग्री गुरु रखा है।
अच्छा, मतलब आप केमिस्ट्री से बिलोंग, हाँ अच्छा,
केमिस्ट्री से हूँ तो केम ले लिया उसका, और एग्रीकल्चर का मतलब कि अभी मैं फ़िलहाल जैसे कि एग्रीकल्चर जो केमिस्ट्री है उस पर ज़्यादा फोकस है यहाँ पर, तो मैंने इसलिए एग्रीकल्चर को भी उसमें यूज़ कर दिया। तो कहने मतलब केमिस्ट्री तो है ही, लेकिन एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स है उनके लिए भी इम्पोर्टेंस रखता है।
तो नाम तो बहुत प्यारा है, केम एग्री, है ना, बहुत अच्छा नाम।
जी जी सर। और मानो तो गुरु हैं सर यदि कोई।
अच्छा, केम एग्री गुरु, ये क्या बात, मतलब आपका, आपका जो व्यक्तित्व है, जो आपका काम है, जो आपका प्रोफेशन है, वो भी झलक रहा है और आपका सब्जेक्ट भी आ रहा है और आपका इंटरेस्ट भी आ रहा है।
जी सर, क्योंकि लोग बच्चे मेरे को गुरु के नाम से बोलते हैं, स्टाफ वाले भी गुरु। जी सर।
केम एग्री गुरु, क्या बात है सर, क्या बात <laughs> हाँ हाँ,
जी सर, आप जैसे लोगों की दुआओं से, उनके उससे संबल से ये सब संभव हुआ है। क्योंकि शुरुआत में मैंने जब चैनल का जो स्टार्टिंग की थी तो मैं मैंने सोचा कि यार अपन भी यूट्यूब पर आएँ, तो मैंने सिर्फ रेसिपीज़ बनाना डाला था। शुरुआत में मेरे जो कंटेंट आप देखोगे तो रेसिपी के बारे में, उसके बाद में कुछ हिदायतें स्वास्थ्य के बारे में।
रेसिपी भी मतलब बहुत अच्छी बनाते हो आप, तो फिर तो यार <laughs> एक, एक दिन बुलाओ यार, हमें भी कुछ बना के खिलाओ, मतलब हम भी देखें कैसी रेसिपी बनाते हो आप, है ना,
जी सर, बना लेते हैं सर। जी जी सर, तो सर करेंगे ऐसा तो ये हमसे जो बनेगा आप लोगों का, आप लोग आमंत्रित हो।
मजाक है। जी सर,
तो सर इसके बाद में फिर मेरा विचार आया कि थोड़ा फिर मैं कुछ इस तरह के मोटिवेशनल वीडियो डालने लग गया कि बच्चे उससे मोटिवेट हों। विद्यार्थी भी कहते थे कि सर हमको ये सामग्री आप यूट्यूब पर भी डाल सकते हो। तो मैंने फिर बाद में बच्चों के लिए क्वेश्चन बैंक वगैरह उसमें डालने लगा। और पिछले वर्ष भी अधिकतर बच्चों के नाइन्टी फाइव के अबव उससे नंबर बने हैं और अधिकतर पेपर उसमें सेलेक्ट हुए हैं।
क्या बात है, क्या
और इस बार भी मैंने मोटिवेट होकर के लास्ट में जब एग्ज़ाम का टाइम था उससे दस दिन पहले भी मैंने दो तीन वीडियो डाले और उसमें से भी पूरा पेपर बच्चों के लिए सेलेक्ट हुआ है।
क्या बात, क्या बात है दोस्तों, क्या बात।
तो सर ये सब बच्चों की दुआएं, उनके और बड़े बुजुर्गों की दुआओं से इनके बच्चों की जो डिमांड थी उनके अनुसार मैंने डाला और आगे भी मैं इस तरह की अच्छी सामग्री डालता रहूँगा ताकि बच्चों को अच्छे लाभ मिले। अन्य विद्यार्थी जो कंपटीशन की तैयारी कर रही हैं उनके लिए भी ये लाभदायक वीडियो हो सकते हैं। प्रश्न बैंक जो अधिकतर मैं डालता हूँ, पठाए जो पाठ्य सामग्री तो डालता ही हूँ, और साथ ही साथ इस बार जैसे कि मेरे को जैसे आप जैसे लोगों से जब मैं मिला कि क्यों न जो चुनाव से संबंधित, इलेक्शन से संबंधित ऐसे जो मुद्दे होते हैं उस समय भी अपन यदि कुछ सामग्री प्रस्तुत करें, हो सकता है अलग अलग व्यक्ति का प्रस्तुत करने का ढंग अलग अलग होता है। तो मैंने मेरे ढंग से थोड़ा कुछ ऐसे वीडियो बना करके डाले, तो मेरे को वाकई आपके कहने से जब मैंने वो डाले तो मेरे को अच्छे लाइक्स मिले। अभी हज़ारों में लाइक्स व्यूअर्स बनने लगे हैं उसके। और अभी अभी देखते देखते जैसे ही मैं 10-15 दिन से जैसे आपके थोड़ा ज़्यादा ही संपर्क में आया हूँ तो इस मैटर में तो मेरे अभी 200 सब्सक्राइबर बढ़े हैं सर। ये सब आपकी दुआएं हैं सर।
क्या बात है, क्या बात है, बिल्कुल बिल्कुल।
तो लीजिए सर, और आप इसके बारे में थोड़ा गाइड कीजिए।
देखो सर ने मुझे बताया कि अभी सर ने एक सीरीज चलाई है इनके चैनल पर, आ, मेरे अनुभव मेरा चुनाव, ये यही टॉपिक है सर?
जी सर। हाँ, मेरे अनुभव, मेरी ड्यूटी मेरे अनुभव।
अच्छा, मेरी ड्यूटी मेरे अनुभव। और इनका एक आध वीडियो मैंने अभी प्ले करके देखा था ये शूटिंग से पहले, तो वास्तव में इनका जो लहजा, टोन और जो बॉडी लैंग्वेज की फीलिंग है वो वास्तव में ऐसा फील करवा रही है। और वो निश्चित रूप से जो अनुभव हैं सर के, क्या गलतियां नहीं करनी है, कहाँ गलतियां हो जाती है, कैसे आपको सब चीज़ों का सावधानी पूर्वक ध्यान रखना है, निश्चित रूप से हेल्पफुल रहेगी।
जी सर, क्या कई बार के क्योंकि हम चुनाव कराने जाते हैं और आज मेरे को कहने का मतलब दस बार में शायद मेरी ड्यूटी लग चुकी है और मैं हमेशा हर बार कुछ न कुछ सीखने को मिलता है और कई बार ऐसी समस्याएं आती, कई फेस करते हैं हम प्रॉब्लम से, वो वो वक्त बताता है, वो समय बताता है।
हाँ
इसलिए
बिल्कुल सही कहा सर आपने। कई सारी ऐसी छोटी छोटी समस्याएं होती है जो हमारा काम ख़राब कर सकती है, तो आपने डिटेल से इस बारे में हमारे ऑडियंस को बताया। तो आप सर का जो चैनल है केम एग्री गुरु, उसे आप विजिट कर लीजिए। यदि आपके आपसे रिलेटेड कंटेंट है तो आप ज़रूर उसको देखिए, लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए सर को, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है साथियों। कंटेंट जो आप तक पहुंच रहा है, इस कंटेंट को बनाने वाला और आप तक पहुंचाने वाला ही जानता है कि कितना संघर्ष करना पड़ता है, कितनी मेहनत लगती है। और यदि कंटेंट आपसे रिलेटेड नहीं है तो जिन बच्चों से, जो आपके हो सकता है परिवार में हो, मोहल्ले में हो, रिश्तेदारी में हो, तो वहाँ तक वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो सर आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, आप आए, आपने एक अच्छी फीलिंग मुझे दी और मुझे ऐसा लग रहा है कि जो मेरी डायरेक्शन है, जिस डायरेक्शन में मैं काम कर रहा हूँ, वो सही है, क्योंकि अब काफ़ी सारे लोग मिलते हैं तो मुझे मास्टर रामजी लाल मीणा नाम से पुकारते हैं और कहते हैं कि सर हम उस डिस्ट्रिक्ट से हैं, हम वहाँ पोस्टेड हैं और आपके वीडियो हम देखते हैं, आपके वीडियो को देख के हमने पहली बार चुनाव अच्छे से संपन्न करवा लिए, तो मुझे बहुत खुशी मिलती है।
सर आप भी पधारे, लोगों को जी सर। काबिल तारीफ़ है सर आपका नाम जैसा नाम वैसा काम।
और कभी उनके साथ चाय पानी भी पीते हैं तो परिचय भी बढ़ रहा है, काम भी अच्छा लग रहा है, तो मुझे भी अच्छा लग रहा है। तो पुनः आपका हार्दिक आभार व धन्यवाद इस छोटे से इंटरव्यू लेने के लिए।
Thank you sir.
और आप निश्चित रूप से बिल्कुल
हमारे साथी लोग भी आपको देख करके इस प्लेटफॉर्म पर आना चाहेंगे, तो
बिल्कुल बिल्कुल। तो सर आप बिल्कुल मेहनत करते रहिए, आपकी मेहनत एक दिन ज़रूर रंग लाएगी।
सबको शुभकामनाएं, अग्रिम शुभकामनाएं।
आपका जो कंटेंट है वो लोगों को पसंद आएगा, आपके सब्सक्राइबर भी अच्छे होंगे।
जी सर।
और देखो अच्छी चीज़ें हो सकता है कुछ समय के लिए ना चले, लेकिन वो चलती ज़रूर है। मेरी शुभकामनाएं हैं, मेरी ऑडियंस की शुभकामनाएं हैं, आपका चैनल ज़रूर ग्रो होगा। आप बस मेहनत करते रहिए और उचित कंटेंट आप लोगों को देते रहिए। पुनः धन्यवाद। व आप।